दोस्तों, आज तक आपने बहुत सारे L.C.M बनाए होंगे या बहुत प्रकार के L.C.M को देखे होंगे, लेकिन आज हम लोग जिस L.C.M का बात करने वाले हैं वो कुछ अलग ही प्रकार का L.C.M है। तो आइए बनाकर देखते हैं। जिस प्रकार से हम लोग bahupad ka jod बनाते हैं, bahupad ka ghatav बनाते हैं, bahupad ka guna और भागा भी बनाते हैं। बहुपद कहने का अर्थ हुआ चर और अचर को एक साथ मिलाकर जोड़, घटाव या गुना के रूप में लिखा जाता है, उसे बहुपद कहते हैं। जिस प्रकार से हम लोग बहुपद का जोड़, घटाव, गुना और भागा को बनाते हैं, उसी प्रकार से बहुपद का L.C.M भी हो सकता है, उसको भी बनाया जा सकता है। तो आइए देखते हैं। जैसे मान लीजिए ये एक बहुपद है हमारे पास, यहाँ पे एक्स, एक्स जोड़ एक्स जोड़ एक्स रहेगा, तो इसको किस प्रकार से बनाएंगे, एक एक्स और एक एक्स, दो एक्स और एक तीन एक्स, तो इसे लिख सकते हैं तीन एक्स। उसी प्रकार से यदि हमारे पास चार वाई हो, उसमें से थ्री वाई को घटा भी सकते हैं, तो कितना बचेगा हमारे पास, एक वाई, तो इसको भी लिख सकते हैं। या फिर बहुपद का गुना भी होता है, टू एक्स गुने थ्री एक्स, इसको गुना करेंगे तो तीन दूनी छः और एक्स में एक्स से गुना हो जाएगा तो एक्स स्क्वायर हो जाता है। उसी प्रकार से बहुपद का भागा भी होता है, जो कि थोड़ा कठिन होता है, उसको अगले वीडियो में या बाद में हम बताएंगे। तो उसी प्रकार से ये बहुपद का क्या है, L.C.M है, यानी ल.स निकालना है। तो आइए देखते हैं ल.स कैसे निकलेगा इसका, XY, YZ और XZ का L.C.M किस प्रकार से निकलेगा। ये यूट्यूब पर एकदम नया होगा, आज हम लोग कुछ नया करेंगे। तो शायद आप लोग को L.C.M बनाने आता भी होगा, तो भी थोड़ा सा देखिए कैसे L.C.M, जब हमारे पास L.C.M होता है तो किस प्रकार से बनाते हैं। यहाँ पे चालीस हो गया, कोमा तीस हो गया, यहाँ पे बीस हो गया। तो इसको कैसे बनाया जाता है, तो पहले तो हम लोग देखते हैं कि क्या चीज़ से कटने वाला है, यानी हमारे हमारे पास गिनती में के कौन से अंक से ये कटेगा। हमारे पास एक भी है तो एक तो बेसिकली नहीं लिखते हैं, दो से कटेगा, तीन से कटेगा, चार से कटेगा कि पाँच से कटेगा कि किससे कटेगा। तो सबसे पहले हम लोग कटाने के लिए क्या करते हैं, दो से देखने के लिए क्या करेंगे, इसमें दो से भाग करेंगे। तो यहाँ पे चालीस है और दो से भाग करेंगे, भाग ऐसे भी कर सकते हैं या फिर आप ऐसे भी कर सकते हैं दो से। तो कितने बार में कट जाएगा, बीस बार में कट जाएगा, दो दूनी चार, कट गया जीरो और जीरो बार में जीरो। तो ये कितने बार में कट गया, दो से बीस बार में कट गया। तो यहाँ लिखेंगे दो और यहाँ पे लिख देंगे बीस। उसी प्रकार से तो तीस को देखना है तो तीस में भी क्या करेंगे, दो से भाग करेंगे। भाग करके देखते हैं, इस ऐसे भी भाग कर सकते हैं आप, ऐसे भी भाग कर सकते हैं। तो दो से एक कटेगा कितने बार में, दो एक कहीं दो, ऊपर से उतरा जीरो, पाँच बार में दस आ जाएगा। कट गया, कितना बार में कटा, पंद्रह बार में। फिर बीस को कटाएंगे दो से, कितने बार में कटेगा, तो बीस में भाग देते हैं दो से, कितना से, दो से, दो इकाई दो कट गया, जीरो आएगा तो जीरो बार में जीरो हो जाएगा, तो ये भी कट गया। कितना बार में कटा, तो दस बार में कटा, तो लिख देंगे दस। फिर यहाँ पे जब घेर देंगे फिर आगे कटाएंगे तो फिर देखेंगे दो से कटने वाला है कि नहीं। जब दो से नहीं कटेगा तो उसके बाद तीन से कटाएंगे, तीन से भी नहीं कटेगा तो उसके बाद चार से कटाएंगे, ऐसे ही करके आगे बढ़ते जाते हैं। तो फिर ये दो से कटा कर देखेंगे इसको, दो से बीस में भाग करेंगे दो से तो कितना बार में कटेगा, यहाँ पे दिए थे, हाँ किधर दिए हैं, यहाँ पे दिए हैं दो से, दो से भाग दिए हैं बीस में, कितना बार में कटा है, दस बार में, तो यहाँ पे लिख देंगे दस। फिर पंद्रह में दो से भाग करेंगे, दो से भाग करेंगे पंद्रह में तो दो सते चौदह, शेषफल बच गया एक, यानी ये दो से नहीं कटा, पूरा पूरा नहीं कटा। तो जब नहीं कटता है तो क्या करते हैं, उसी प्रकार से लिख देते हैं, पंद्रह का पंद्रह लिख देंगे। कटता है तो लिखते हैं कितने बार में कटा है, नहीं कटेगा तो क्या करेंगे, उतना का ही उतना ही लिख देंगे। फिर दस को कटाना है दो से, दस को कटाना है दो से तो भाग करेंगे, दो से भाग करना है कितने, दस में भाग करना है, तो दो से भाग करेंगे, दो पच्चे दस, यहाँ पे कट गया। कितना बार में कटा, पाँच बार में हो गया, यहाँ पे कट गया। इसको मिटा देते हैं। फिर देखेंगे दो से कटने वाला है कि नहीं, दो से भाग करके जब देखेंगे तो दो से केवल यही कटेगा, केवल ये कटेगा, ये नहीं कटेगा, ये नहीं कटेगा। तो जब एक कटता है तो नहीं कटाते हैं, जब दो कटता है या तीन चार पाँच ऐसे कटता है तो कटाते हैं। जब एक अंक कटता है किसी भी संख्या से तो उसे नहीं कटाया जाता है। तो क्या करेंगे, अगला संख्या को देखेंगे, तीन से, तीन से भी एक ये कटने वाला है, केवल पंद्रह कटेगा, तीन के पहाड़ा में केवल पंद्रह आता है, तीन से भी एक कट रहा है तो नहीं कटाएंगे। पाँच से देखेंगे, पाँच से ये भी कट जाएगा, ये भी कट जाएगा, ये भी कट जाएगा। दस, पाँच से कटाएंगे दस को कितने बार में कटेगा, भाग देंगे पाँच से, दो बार में कट जाएगा, पाँच दूनी दस कट गया। तो यहाँ पे लिख देंगे क्या, कितने बार में कटा है, दो बार में, तो दो लिख दिए। पंद्रह कितने बार में कटेगा, पंद्रह में दो से भाग करेंगे, सॉरी पाँच से भाग करेंगे, पाँच तीन पंद्रह हो जाएगा, कट्टीस कितने बार में कटा, तीन बार में, तो यहाँ पे लिख देंगे तीन। फिर पाँच को जब कटाएंगे पाँच से तो कितने बार में कटेगा, एक बार में कट जाएगा पाँच, तो यहाँ पे लिख देंगे एक। अब कोई भी अंक यहाँ पे कटने वाला नहीं है तो क्या करेंगे, इसको गुना कर देंगे, दो है दो गुने, फिर दो है दो गुने, फिर पाँच है पाँच गुने, ऐसे करके ऐसे गुना कर दिया जाता है। फिर दो है दो गुने, फिर तीन है तीन गुने, फिर एक को नहीं लिखेंगे क्योंकि एक से किसी भी संख्या में गुना करते हैं तो उतना ही प्राप्त होता है, इसीलिए तो गुना करने से अच्छा है छोड़ दें उसे। अब गुना करेंगे, दो दूनी चार, चार पच्चे बीस, बीस दूनी चालीस, चालीस तिया एक सौ बीस हो गया। इस प्रकार से L.C.M को बनाते हैं। उसी प्रकार से इसको भी बनाएंगे, जैसे दो से भाग करके चेक किए हैं कितना बार में कट रहा है चालीस, फिर तीस कितना बार में कट रहा है, बीस कितना बार में कट रहा है, कैसे चेक किए हैं, भाग कर करके चेक किए हैं। उसी प्रकार से इसको भी हम क्या करेंगे, भाग करके देखेंगे। किससे भाग करेंगे, तो इसमें केवल क्या XYZ है उसी से ना भाग देंगे, जो दिया है उसी से भाग देंगे। इसमें कितना अंक है, कितना अक्षर दिया है, एक तो है एक्स, उसके बाद में कितना है वाई, उसके बाद में कितना है जेड। तो इस इन्हीं तीनों से भाग करके देखेंगे कि कट रहा है कि नहीं कट रहा है, ठीक है। तो आइए देखते हैं पहले पहले XYZ में जैसे मैं हम लोग इसको बना रहे थे L.C.M को, तो किससे देखें, पहले दो से देखें, उसके बाद तीन से, ऐसे स्टेप बाय स्टेप बढ़ रहे थे। उसी प्रकार से इसमें भी बढ़ेंगे। पहले क्या आता है ए बी सी डी में, मतलब इन तीनों में पहले कौन सा आता है, पहले एक्स आता है, उसके बाद वाई आता है, फिर जेड आता है। तो पहले एक्स से कटा के देखेंगे कौन कौन कट रहा है, तो यहाँ पे लिखेंगे एक्स। अब इसमें भाग करेंगे, यहाँ पे लिखा हुआ है एक्स और वाई, यहाँ पे लिखा है एक्स और वाई, इसमें किससे भाग करना है, एक्स से। तो आप जानते हैं यहाँ पे किसका चिन्ह छिपा हुआ है, गुना का छिपा हुआ है, तो इसको आप ऐसे भी लिख सकते हैं एक्स गुने वाई। अब नीचे है एक्स, एक्स से एक्स कट गया, आंसर कितना बचा वाई, तो यहाँ पे क्या लिख देंगे वाई। जैसे इसको बना रहे थे तो क्या किए थे हम, चालीस में दो से भाग दिए थे, दो से भाग दिए थे ना, कितना बार में कटा था, जीरो, जीरो बार में जीरो, बीस बार में कटा था, जितना बार में कटा था जितना आंसर आया था उसी को यहाँ पे लिखे थे। उसी प्रकार से यहाँ एक्स से एक्स कट गया, बचा कितना वाई, तो यहाँ पे लिख दिए वाई। फिर इसमें भाग करेंगे, इसमें तो है नहीं कटने वाला कुछ, इससे कटेगा, एक्स से नहीं कटेगा, क्योंकि इसमें एक्स नहीं है तो एक्स से नहीं कटेगा, तो उतना ही का उतना ही उतार देंगे। वाई और जेड को ऐसे ही सेम टू सेम जैसे दिया है वैसे नीचे लिख देंगे। अब क्या करना है, एक्स और जेड में भाग करना है किससे, यहाँ पे एक्स लिखे हैं तो एक्स से, एक्स और जेड में भाग करना है किससे, एक्स से। तो आप जानते हैं कि यहाँ पे गुना का चिन्ह है तो ये कट जाएगा, यदि प्लस का चिन्ह होता या घटाव का चिन्ह होता तो नहीं कटता, लेकिन गुना का चिन्ह रहता है तो क्या होता है, कट जाता है। तो यहाँ बचा कितना, जेड, तो यहाँ पे कितना लिख देंगे जेड। फिर देखेंगे आगे कि एक्स से कटने वाला है कि नहीं है, ठीक है। फिर देखेंगे एक्स, इसमें भी एक्स नहीं है, इसमें भी एक्स नहीं है, इसमें भी एक्स नहीं है, यानी कहने का मतलब है एक्स से अब नहीं कटेगा। तो फिर के किस चीज़ से कटाएंगे, वाई से, क्योंकि एक्स के बाद क्या आता है वाई। अब चलिए वाई से कटाते हैं, इसमें वाई है तो वाई है यहाँ पे, और वाई से भाग करेंगे, ये भी भाग का है और ऐसे भी भागा को लिख सकते हैं, वाई से वाई को ऐसे भी लिख सकते हैं। तो वाई से वाई कितने बार में कट जाएगा, एक बार में कटेगा, बचा कितना एक, तो यहाँ पे लिख देंगे एक। भागा किससे दिए हैं, वाई से, तो यहाँ पे लिख देंगे वाई, ठीक है। फिर इसको देखेंगे वाई से भागा कितना लिखा हुआ है, वाई और जेड दिया है, वाई से भाग करना है, ठीक है। यहाँ पे किसका चिन्ह है, गुना का चिन्ह है, जब गुना का चिन्ह है तो ये वाई से वाई कट जाएगा, बचा कितना जेड, तो यहाँ पे लिख देंगे जेड। यहाँ पे कोमा है, यहाँ पे कोमा लगा देंगे। अब इसमें केवल जेड है, वाई नहीं है, तो वाई से कटेगा नहीं कटेगा, नहीं कटेगा तो क्या करेंगे फिर वैसे ही जैसे है वैसे नीचे लिख देंगे, ठीक है।
इसको मिटा दे रहे हैं। अब क्या करेंगे, अब इसमें y भी नहीं है, इसमें भी y नहीं है, इसमें भी y नहीं है, तो अब y से भाग तो लगेगा नहीं, तो क्या करेंगे, अब बचा के कौन सा अंक बचा, कौन सा अक्षर बचा, z बचा, तो क्या करेंगे, अब z से भाग देंगे। इसमें यहाँ पे z है, z से भाग करेंगे, एक बार में कट गया तो यहाँ z लिख देंगे। यहाँ पे एक का एक है तो एक उतार देंगे, वैसे ही जैसे L.C.M में बनाते हैं। यहाँ पे z है, z से कितने बार में कटा, एक बार में, तो एक लिख देंगे। फिर ये z है, z से भाग करेंगे, ऐसे ही कटेगा, एक बार में कटेगा, एक बार में कट गया। अब जब L.C.M को बना लेते हैं तो उसके बाद क्या करते हैं, गुना करते हैं, गुना करते हैं ना, तो क्या करेंगे, इसको गुना कर देंगे। कितना है, x है, इसमें गुना करना है y से, बड़ा y लिखे हैं तो बड़ा y लिख देते हैं, y से, फिर गुना करना है किससे, z से, ठीक है। अब गुना करेंगे, एक को तो नहीं लिखते हैं, बताएं कि एक से किसी भी संख्या में गुना करने पर उतना ही आता है, इसीलिए एक को नहीं लिखा जाता है, ठीक है। अब गुना करेंगे तो क्या हो जाएगा, XYZ हो जाएगा, XYZ। तो इस प्रकार से हम कह सकते हैं जब कभी भी हम XY, YZ और XZ का L.C.M को निकालेंगे तो हमारे पास आंसर कितना मिलेगा, आंसर कितना आएगा, XYZ मिलेगा। तो इस प्रकार से आप इसको बना सकते हैं। यदि आपको अच्छा से समझ में आ गया होगा तो आप बना कर देखिएगा, यदि समझ में नहीं आया होगा तो वीडियो को फिर से शुरू से करके देखिएगा। आपको एक होमवर्क में दे रहे हैं, इसको आप बनाने का प्रयास कीजिएगा, बन रहा है या नहीं। इसका आप L.C.M बनाइएगा, नहीं बनेगा तो कमेंट में कहिएगा कि अगला वीडियो बनाकर हम बता देंगे, ठीक है। तो वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसे ही वीडियो आपके पास पहुंचता रहे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।